Assalamualaikum class 5 how are you I hope you are fine now today our topic is a magnetic compass आज का हमारा topic is magnetic compass compass तो आप सबने देखी है magnetic needles जिसको भी कहते है कि needles कि a coding compass जो है वो हमें क्या आती है हमें direction के बारे में बताती है a magnetic compass is a simple magnet magnet that can move in the direction of the earth north and south magnetic compass जो हमें help out करती है कि अगर हम किसी भी position पर खड़े हैं तो with the help of this needle this compass जो हमें north और south का पता चल सकता है ये needle जो है इसके अंदर जो needle present होती है ये according to magnet काम करती है तो ये हमें जैसे अर्थ का एक magnet होता है ना अर्थ के magnet में अर्थ में भी पोल्स होते है नोर्थ पोल है और south पोल है इसी तरह magnetic needle जो है वो जो अर्थ के अंदर magnet present होता है उसकी according magnetic needle हमें बताती है कि अर्थ में किस तरफ नोर्थ पोल है और किस तरफ south पोल है मेगनेटिक नीडल को, मेगनेटिक कमपस को, हम जएधा तर जो है, वो डिरेक्शन को, फाइंड आट करने के लिए यूज करते हैं, ठीक है, और यह हमें हमेशा जो है, बताएगी कि नॉर्थ पोल किस तरफ है, यह साउथ पोल किस तरफ है, हमेशा इसकी नीडल में एक now the next is demagnetization when a magnet lose its power we say that it has become demagnetized what does it mean demagnetized का क्या मतलब है इसका मतलब यह है कि जब magnet जो है वो अपनी पावर लूस कर देता है अब मेगनेट अपनी पावर का लूस करते है ऐसा तो हमने कभी जब देखते हैं कि यह मेगनेट जो है अपनी पावर कैसे लूस करता है बहुत से वेज हैं जिसे मेगनेट जो है वो अपनी पावर लूस कर देता है जैसे कि एक नीडल है आपके सामने नेल है देखें इसमें पहले नोर्थ पॉल जो है वो साउथ पॉल अरेंज है ठीक है उसके बाद जब यह ख्राब हो जिती है ना नेल वगरा वेद्च पेटा जाती है छैकर भास फैफ नॉट फाने थिर ऀर और जम हमगम्र्ट्रो मारते हैं या उसको किसी भी चीज के सीज़ से हिट करते हैं तो तो पिर भी हमें kार्ट्रों काम हो जाती जो है वो काम हो जती आ तरह花 मैगनेट जो है प्रिदान में फाराफ घ्रम टाइयग को में इससी तब है मैगनेट में कर देता है। क्लास 5, now the next is creating an electromagnet, what does it mean, electromagnet का क्या मतलब होता है, आपके जैसी unit का नेम है, magnets and electromagnets, in the previous lecture, we have already had already learned about the magnets, ठीक है, in this lecture, we learned about the electromagnets, electromagnets वो चीज होते है, जो हम खुद किसी needle को, या magnetic materials को हम magnet बनाते हैं, अब जैसे magnet जो था हमने पढ़ा था, iron से, nickel वगएरा से बनता है, इसी तरह इलेक्ट्रो मेगनेट्स जो हैं, वो हम through magnetic material बनाते हैं, अब इलेक्ट्रो में तो electricity होती है, और इसको हम electricity प्रोवाइड करते हैं, for example, look at this class, ये battery के साथ हमने एक wire attach की है, wire को, wire के negative और positive terminal को, हमने इसका, एक coil बनाके nail के साथ attach की है, ठीक है, इस nail की क्या, अब इसकी characteristics ये हो गी है, कि ये electromagnet बन गया है, ये किसी भी magnetic thing को, magnetic materials को, अपनी तरफ क्या कर लेगा, attract कर लेगा, हम किसी भी electricity को, हम electricity use करके, magnetic material को change कर देते हैं, magnets में, और हम इसको कह देते हैं, we call it's a electromagnets, इसको electromagnets कहते हैं, अब electromagnets जो हैं, वो किन-किन चीजन से मिलकर बनता है, electromagnets में, जो होती है, वो एक कोईल वायर होती है, कि हम इसके गिर जो है, ये देखें, जैसे नेल पे जो है, class 5 ये कोईल हमने जो है, वो पूरा ये कोईल बनाया है, ठीक है, इसी तरह, इस कोईल के थ्रू जो है, वायर, करंट जो है, वो बैटरी से करता है, और आपका जो electromagnetic materials है, वो क्या होते हैं, वो magnetize हो जाते हैं, ठीक है, जब वो magnetize हो जाते हैं, तो वो easily जो है, किसी भी electromagnetic material को अपनी तरफ attract कर सकते हैं, ठीक है, नो, next is electromagnets, electromagnets क्या होते हैं, electromagnets differ from normal magnet, in one major way, they are made by passing an electric current through a wire that has been wrapped around iron, the current creates a magnetic field and magnetize the iron core, when the current is turned off, the iron loses magnetism, yes, कि अगर हम कोई भी magnetic material लें, या जैसे हम आईरन का कोई पीस लें, अगर हम उसको coil of wire को उसके गिर्द जो है, वो वांट कर दें, उसके गिर्द लपेड दें, तो क्या होगा, वो easily, करन्ट पास्थ्रू होगा, और इस पास्थ्रू होने की वज़े से, आईरन जो है, वो क्या बंचेगा, magnetize हो जाएगा, और यह easily, जो है, वो attract कर लेगा, magnetic material को, ठीक है, magnetic materials को जब यह attract क्यों करेगा, क्यों क्यों करेगा, क्योंकि आप जो है, घर में भी, जो, electromagnetic needles बना सकते हो, तो किस तरह आपने बनाना है, अगर आप सिंपल हॉममेड Electromagnet बनाना चाहते हो, तो आप जो है, वो इसके पास अगर नीडल रखो, तो नीडल जो है, वो easily attract हो जाएगी, इस material से, Electromagnet बनाने के लिए, हमें easy, simple जो है, वो एक battery चाहिए होती है, एक coil of wire, और फिर जाएगी, magnetic material nail, आप जो है, वो ले सकते हैं, ठीक है, With the help of this nail, आप इन तीनों चीज़ों को combine करके, easily आप Electromagnet बना सकते हैं, अब Electromagnet जो है, वो कहां कहां यूज होते हैं, Electromagnet जो है, वो सबसे first way, Can used be to lift object made of magnetic material, for example, iron and steel, जो चीज़ें iron और steel से बनी होती है, magnetic electromagnets जो है, वो उनको separate करने के लिए यूज होते हैं, Next is the crane has a large electromagnet which is turned on to lift scrap iron and steel and turned off to drop it somewhere else, yes, जैसे crane में जो है वो, आप देखते हैं, Electromagnet लगा होता है, Scrap yard में, जब हमने किसी भी metals को scrap yard से separate करना होता है, यह किसी दूसरी non-magnetic material से separate करना होता है, तो हम उसके लिए क्या यूज करते हैं, Electromagnet यूज करते हैं, वो magnet जो है, वो electricity से work out करता है, तो इस वज़ा से हम easily जो है, उसकी magnetic power increase हो जाती है, magnetic field increase हो जाती है, तो वो easily scrap yard से iron, steel और जितने भी magnetic materials हैं, उनको अपनी तरफ पुल कर लेता है, ठीक है, Now, the next is, Electromagnet use, second is, Electromagnets are used in telephone, doorbells, constructions equipment and more, Electromagnets जो हैं वो बहुत सारी ऐसी चीज़ों में जैसे, यह टेलिफोन हैं, doorbells हैं, constructions equipment हैं, और इसमें TV हैं, radios हैं, ATM cards हैं, Motor, computer, hardware, hardware drives जो हैं, इन सब में Electromagnets जो हैं, वो यूज होता है, Now, Electromagnets जो हैं, वो जिन नेटर वगहरा में class 5 यूज हो सकता है, Electromagnets तो यह हमने पढ़ा है, कि स्क्रैप यार्ड में यूज होता है, किसी भी चीज में, नोन-magnetic materials को, Magnetic material से separate करने के लिए, हम Electromagnets जो है, वो यूज कर सकते हैं, अब Electromagnets से जो है, वो एक ऐसी जगह भी यूज होता है, कि जैसे कि आपने 3 class पर पढ़ा था, Magliff train, यह जो Magliff train है, यह train जो है, यह without wheels वर्क आउट करती है, और लेकिन यह as compared to other strength जो है, वो high spirit से अपने track पर move करती है, क्यों कि यह Electromagnets जो है, उसके principle पर वो वर्क आउट करती है, ठीक है, Magliff train को हम इसलिए Magliff कहते हैं, क्योंकि यह Electromagnets के through ही move करती है, अगर Electromagnets के through यह move ना करें, तो इसकी भी speed जो होगी, वो slow होगी, और इसमें Magnetic field जो होगी, वो काम हो जाएगी, जैसे train जो है, वो, for example, the train contains magnets in which the north pole faces upward, the train contains magnets in which the north pole faces downward, since similarly poles repel each other, when the electricity is turned on, the train floats just above the track, yes, इसमें north pole क्या होता है, north pole का phase जोता है, वो upward होता है, ठीक है, और north pole दूसरी तरफ जोता है, वो downward होता है, वो एक दूसरे को repel करते हैं, और फिर इस वज़े से, जब हमने पढ़ा था कि north pole, north pole को repel करेगा, तो क्या होगा, कि वो उसमें एक दूसरे को attract नहीं करते हैं, जब वो एक दूसरे को repel करते हैं, तो वो जएदा तेजी से move करेगा, ठीक है, class 5, या अपने जो है, electromagnet की definition, maglif train का topic, demagnetize की definition, और a magnetic compass की definition, जो है, वो याद करनी है, और इस दफर जो आपको work sheet मिली है, वो जस्ट आपने work sheet जो है, वो soul out करनी है, ठीक है, class 5, okay, allah hafiz,